स्वागत है आपका Dastak media पर। अगर आप बाबा नीम करोली के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह हैं। हम आपको बाबा नीम करोली से संबंधित जानकारी वीडियो, ऑडियो, वेबसाइट और पुस्तकों के माध्यम से उपलब्ध कराते हैं। मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल Dastak media. मैं VINOD SHUKLA आपको सुना रहा हूँ बाबा नीम करोली की अद्भुत गाथाएं। अद्भुत गाथाओं की श्रृंखला में आज हम आपको ऐसे व्यक्ति के बारे में बताएंगे या आपको एक संदेश देने का मेरा प्रयास है कि धर्म कर्म का जब भी आप काम करेंगे उसका पुण्य का फल अवश्य मिलेगा, और पाप करेंगे तो उसका भी दंड भुगतना पड़ता है। महाराज जी के आश्रम में लोगों ने सेवा की, दान दिया, पुण्य कमाया, और ऐसा ही एक लड़का रविदास। आपको एक विशेष बात बताऊं, लोग जब मंदिर जाते हैं या दावत खाने जाते हैं तो जो उनकी पन्हैया होती, पन्हैया जानते हो? नहीं जानते? हाँ हाँ, ये शब्द इसलिए बता रहा हूँ कि ये विलुप्त न हो जाएं। उनके जूते होते हैं, उन पर बड़ा ध्यान रहता है। बाहर जूते उतार दिए और मंदिर में गए तो आधा ध्यान जूतों में है कि कोई जूते न पहन जाए, इतने महंगे जूते हैं, है ना। अरे kainchi dham में, neem karori dham में, जहाँ कहीं जाओगे ना, हमारे यहाँ, हमारे इस, हमारे यहाँ मीन्स आप ये हम सबके ही है ना, तो वहाँ जूता स्टैंड भी बनाए जाते हैं जहाँ लोग जाते हैं। तो जूता स्टैंड पर काम कर रहे थे रविदास जी। रविदास महाराज जी के समय से वहाँ सेवारत। डिग्री सुनेंगे आप, एलएलबी। महाराज जी जब 11 सितंबर 1973 को महाप्रयाण पर निकल गए तो रविदास ने भी यह सोचा कि अब हम भारत छोड़ दें, मुझे भारत में मन नहीं लग रहा, और वो अमेरिका के अलास्का एक प्रांत है, वहां चले गए। और आपको बताऊं, वो जूता स्टैंड का चौकीदार अमेरिका में अलास्का प्रांत में न्यायाधीश नियुक्त हुआ। की न सेवा। आदमी सोचता मैं ये काम नहीं करूंगा, ये जूता स्टैंड वाला कैसा काम है, परसने का काम कैसा है, ये काम छोटा है। कोई काम छोटा नहीं है। धर्म के कर्म में जब भी जो काम आपको मिले, अरे बर्तन साफ करने करेंगे, पत्तल उठानी उठाएंगे। अक्सर हम भी ऐसा करते हैं कि पत्तल उठानी है, कोई है नहीं, चलो उठा देते हैं, क्योंकि उसमें नर नारायण का जो स्वरूप होता है वो उनसे तृप्ति हुई है और उन्हीं का भोजन का पात्र है वो।
कभी ऐसा मत सोचिए कि छोटा काम है बड़ा काम है। तो जो काम रविदास ने यहाँ किया था उसका परिणाम अमेरिका में मिला, वो जज बन गए और उनने क्या किया, विवाह कर लिया। विवाह करने के बाद वो kainchi dham आए दर्शनों के लिए। अमेरिका का न्यायाधीश, लेकिन वो कैंची के सेवक, पत्नी के साथ आए सिद्धि माँ का आशीर्वाद लेना। सिद्धि माँ उस समय वृंदावन में थी, वो kainchi dham से वृंदावन पहुंच रहे और पहुंचे तो सिद्धि माँ से आशीर्वाद की आकांक्षा की। सिद्धि माँ कात्यायनी देवी का रूप है और उन्होंने आशीर्वाद दिया और ये कहा कि रवि, तू जिंदगी भर साथ निभाएगा। विदेशों में ये बड़ा डर होता है ना कि दाम्पत्य जीवन कब चला कब नहीं चला, लेकिन भारतवर्ष में हमारे यहाँ ये सात जन्मों का बंधन कहा जाता है, कुछ तो जन्म जन्म का बंधन कहते हैं, और एक एक जन्म तो जब शादी हो गई तो उनके साथ ही जीवन साथी का यही लक्ष्य होना चाहिए। वैसा ही सिद्धि माँ ने कहा कि आप जिंदगी भर इसका साथ निभाएंगे। आशीष लेके अमेरिका चले गए। अब तो अब मैं क्या कहूं, संभवतः अभी पता नहीं, कंफर्म नहीं है, या तो वो महाराज जी की तपस्या में मानव देह में होंगे या मुझको प्राप्त हुए होंगे। लेकिन उन्होंने जो आशीष वहां से पाया, भारत में आकर मां से केवल एक आशीष पाया, पाने का निवेदन किया, तो मां ने जो उन्हें आशीष दिया वो ये दिया था कि जिंदगी भर साथ निभाना, खुश रहो और उसके साथ सारे प्रसन्न। तो मित्रों, यह दाम्पत्य जीवन जो होता है वो एक दूसरे के विश्वास पर टिका होता है और आशीष जब मिलता है तो उसी के हिसाब से मिलता है। भारतीय रीति रिवाज प्रथाओं में बड़ी दम है, इस बात से आप वाकिफ होंगे, मेरी बात से सहमत भी होंगे। चलिए, एक चौकीदार न्यायाधीश बन सकता है, आप भी छोटा सा पुण्य कहीं करेंगे तो कहाँ काम आ जाए पता नहीं। पुण्य करते रहिए इन्हीं शुभकामनाओं के साथ। राम राम।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे अपडेट वीडियो।